हेलो एवरीवन, मैं पूजा शर्मा Indian Film History से आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज की हमारी कहानी है सेम सेक्स लवर्स के ऊपर रिलीज़ की गई फिल्म Shubh Mangal Zyada Saavdhan की, जिसको डायरेक्ट किया है Hitesh Kewalya ने। इसकी लीड कास्ट में आते हैं Ayushmann Khurrana उर्फ कार्तिक सिंह और Jitendra Kumar उर्फ अमन त्रिपाठी। फिल्म बधाई हो से वाहवाही पाने वाले गिरिराज कुमार और Neena Gupta जी इस फिल्म में Jitendra Kumar की मां सुनैना त्रिपाठी और पिता शंकर त्रिपाठी का किरदार निभा रहे हैं। इसके साथ ही फिल्म में मानवी गगरू उर्फ गॉगल त्रिपाठी, जो कि जितेंद्र की बहन का किरदार निभाती नजर आ रही हैं, और पंखुड़ी अवस्थी उर्फ कुसुम जितेंद्र की मंगेतर का किरदार निभाती नजर आ रही हैं। तो दोस्तों, ये तो हो गई फिल्म की कास्ट। अब शुरुआत करते हैं इस फिल्म की कहानी की, जिसमें कार्तिक और अमन त्रिपाठी यानी same sex lovers cum gay होते हैं, जो दिल्ली में रहते थे। वो एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं और शादी भी करना चाहते थे। मूवी की शुरुआत में कुछ देर बाद अमन की बहन गॉगल की शादी के लिए अमन और कार्तिक अमन के घर जाने के लिए रवाना होते हैं। अमन कार्तिक को समझाता है कि घर पर किसी को उनके रिश्ते के बारे में नहीं पता चलना चाहिए और कार्तिक को वो ये भी कहता है कि अमन से वो थोड़ा दूर रहे वरना किसी को शक हो जाएगा। लेकिन कार्तिक को दुनियादारी से फ़र्क नहीं पड़ता था। ट्रेन में जब गॉगल की बारात लेकर सब जा रहे होते हैं, कार्तिक का यही फ़र्क ना पड़ने वाला नेचर अमन को फंसा देता है। यानी अमन के पापा शंकर त्रिपाठी अमन और कार्तिक को ट्रेन के वॉशरूम में नज़दीक देख लेते हैं, जिसे देखकर वो बेहोश हो जाते हैं और उनको पता चल जाता है कि उनका बेटा अमन गे है। बेहोशी से उठने के बाद वो ये बात किसी को नहीं बताते, लेकिन अमन को समझाते हैं कि वो ये सब भूल जाए और ऐसा कुछ नहीं होता। दूसरी तरफ कार्तिक अमन को समझाता है कि वो अपने पापा को समझाए, लेकिन अमन अपने पापा से बहुत डरा हुआ होता है और वो कार्तिक को अपने आप से दूर रहने के लिए कहता है। उसके साथ ही अमन के पिता गॉगल की शादी के दौरान अमन और कार्तिक पर नज़र रखते हैं और वो कार्तिक को भी समझाते हैं कि वो उनके बेटे अमन से दूर रहे, लेकिन कार्तिक की बोल्ड पर्सनैलिटी उसको ये सब अलाउ नहीं करती थी और उसका ये मानना था कि अपनी सेक्सुअलिटी नहीं छिपानी चाहिए। इसलिए कार्तिक अमन के पापा के सामने अमन को गॉगल की शादी के मंडप पर किस कर देता है, जिसे देखकर सबको पता चल जाता है कि अमन और कार्तिक गे हैं।
गॉगल की शादी ना टूटे इस वजह से अमन के घर वाले लड़के वालों को समझाते हैं कि ये उनके घर की एक रस्म है, लेकिन बहुत प्रयत्न करने के बाद भी लड़के वाले नहीं मानते और रिश्ता तोड़ देते हैं, जिस वजह से अमन के पापा कार्तिक को गुस्से में मंडप से बाहर लेकर जाते हैं और उसको कहते हैं कि वो दिल्ली वापस चला जाए। कार्तिक शंकर त्रिपाठी को समझाता है कि एक बार उसको अमन से मिलने दे, लेकिन वो नहीं मिलने देते और गॉगल के पापा को कहते हैं कि वो इसको स्टेशन पर छोड़कर आए। दूसरी तरफ शादी टूटने की वजह से गॉगल बहुत गुस्से में आ जाती है और वहाँ से घोड़े पर बैठकर भाग जाती है। कार्तिक को स्टेशन पर छोड़ते वक्त कार्तिक गॉगल के पापा को धमकी देता है कि अगर अमन को किसी ने कुछ किया तो वो किसी को छोड़ेगा नहीं। कार्तिक का अमन के लिए ऐसा प्यार देखकर गॉगल के पापा हैरान हो जाते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। इसके साथ ही अमन के पापा और मम्मी अमन को अकेले में समझाते हैं कि उसको गलत फहमी हुई है, ऐसा कुछ नहीं होता। लेकिन उस वक्त अमन इतने गुस्से में होता है कि उसका वो डर ख़त्म हो जाता है और वो अपने प्यार के लिए स्टैंड लेता है और अपने पेरेंट्स को समझाने की कोशिश करता है, लेकिन वो नहीं मानते, तो अमन वहाँ से चला जाता है। दूसरी ओर कार्तिक स्टेशन पर देखता है कि वहाँ पर गॉगल सुसाइड करने की कोशिश कर रही होती है। कार्तिक उसको रोक लेता है और उसकी फैमिली की इम्पोर्टेंस उसे समझाता है क्योंकि उसके पास वो फैमिली नहीं है। फिर गॉगल उसको समझाती है कि वो अमन को छोड़कर ना जाए और अपने प्यार के लिए लड़े। तब गॉगल बताती है कि उसको बचपन से ही अमन के बारे में पता था कि अमन गे है। गॉगल के समझाने पर कार्तिक वापस जाने का डिसाइड करता है, लेकिन दूसरी तरफ अमन के पापा अमन को समझाने के लिए सुसाइड करने की धमकी देते हैं ताकि वो कार्तिक से दूर रहे। वो उसको कुसुम से शादी करने को कहते हैं। अमन अपने माँ-बाप की ऐसी हालत देखकर शादी के लिए हाँ कर देता है और वो सब अपने घर जाने के लिए बस से रवाना हो जाते हैं। जिसके दौरान कुसुम अमन को ये बताती है कि वो किसी और से प्यार करती है, लेकिन कास्ट की वजह से कुसुम के घर वाले उसकी शादी नहीं करने दे रहे। वो अमन को कहती है कि हम दोनों शादी कर कर दिल्ली में सेटल हो जाएंगे, फिर अमन कार्तिक के साथ रह लेगा और कुसुम राकेश के साथ। अमन उसको ये सब करने से मना कर देता है, लेकिन कुसुम नहीं मानती और उसकी ना को हाँ ही समझती है। इलाहाबाद पहुंचकर शंकर त्रिपाठी और सुनैना त्रिपाठी अमन का नामकरण और क्रियाक्रम करवाते हैं। तभी उस दौरान गॉगल आ जाती है, जिसको देखकर सारे घर वाले खुश हो जाते हैं क्योंकि उनको लगता है शायद गॉगल मर गई है। शंकर त्रिपाठी गॉगल को अमन के नामकरण के बारे में समझा रहे होते हैं कि वापस वहां एंट्री होती है कार्तिक की।
जिसको देखकर घर वाले तो दुखी हो जाते हैं, लेकिन अमन की खुशी वापस आ जाती है। कार्तिक वहाँ सबको समझाता है कि शंकर त्रिपाठी को उनका प्यार नहीं दिख रहा है। कार्तिक वहाँ अपने प्यार के लिए स्टैंड लेता है, लेकिन शंकर त्रिपाठी बहुत गुस्से में आ जाते हैं और कार्तिक को डंडे से मारने लगते हैं, जिस वजह से कार्तिक बेहोश हो जाता है। जिसको देखकर अमन बहुत टेंशन में आ जाता है और वो अपने घर वालों को कुसुम से शादी करने के लिए हाँ कर देता है। अगले दिन कार्तिक अमन को समझाता है कि वो ऐसा क्यों कर रहा है, कुसुम से शादी कर कर वो कभी खुश नहीं रहेगा। लेकिन अमन ये नहीं चाहता था कि उसकी वजह से कार्तिक को कुछ हो, तो अमन कार्तिक की बात नहीं सुनता और अपनी बात पर अड़ा रहता है, जिसको देखकर कार्तिक अमन को सुनाकर वहाँ से चले जाता है। शादी का दिन आ जाता है और शादी वाले दिन कुसुम घर के गहने और पैसे लेकर भाग जाती है। कार्तिक को पता चल जाता है और कुसुम की चिट्ठी पढ़कर उसकी खुशी का ठिकाना नहीं होता। फिर कार्तिक डिसाइड करता है कि वो कुसुम की शादी का जोड़ा पहन लेगा और अमन से शादी कर लेगा। गॉगल कुसुम को लेने आती है और उसको पता चल जाता है कि कुसुम भाग गई है और ये कुसुम नहीं कार्तिक है। वो बहुत खुश हो जाती है और वो शादी करवाने में कार्तिक की मदद करती है। लेकिन मंडप में शादी के दौरान शंकर त्रिपाठी को शक हो जाता है कि लड़की कुसुम नहीं कार्तिक है, जिस वजह से वहाँ बहुत अफरा तफरी मच जाती है और अमन शंकर त्रिपाठी को बहुत कुछ बोल देता है, जिसको सुनकर सारे घर वाले इमोशनल हो जाते हैं और उनको गिल्टी फील होने लगता है। लेकिन उसी दौरान पुलिस आ जाती है जो वहाँ सबको बताती है कि वो कार्तिक और अमन को गिरफ्तार करने आई है, क्योंकि धारा 377 के तहत गे होना जुर्म है। क्योंकि उन्होंने कुसुम को बस अड्डे पर गिरफ्तार किया था, जिस वजह से कुसुम ने उन्हें अमन की सच्चाई बता दी थी। लेकिन अमन के चाचा यानी गॉगल के पापा, जो एक लॉयर थे, अमन के लिए स्टैंड लेते हैं और पुलिस को समझाते हैं कि कल सुप्रीम कोर्ट का फैसला आएगा कि गे होना अपराध है या नहीं, तो वो कल तक का वेट कर सकते हैं। और अगले ही दिन ये फैसला आ जाता है कि गे होना इलीगल नहीं है, जिससे अमन और कार्तिक जीत जाते हैं और उनके घर वाले भी उन दोनों को सपोर्ट करते हैं। और इस तरह होती है मूवी की हैप्पी एंडिंग। इस मूवी को आप अमेज़न प्राइम पर देख सकते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और हर दिन अलग-अलग कहानियों को सुनने के लिए हमारे चैनल Indian Film History को Subscribe करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।